इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षाबलों की गोपनियता भंग होती है डिफरंस डिटेक्टिव सेना का सम्मान करता है और उनहीं जानकारीओं के आधार पर काम करता है नमस्कार दोस्तों डिफरंस डिटेक्टिव के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आलो तो दोस्तों पाकिस्तान का नाम एक बार फिर उचा हुआ है विदेश में रहने वाले दो पाकिस्तानियों ने परंपरा को कायम रखते हुए एक बार फिर अपने देश का नाम रोशन किया है इसका नतीजा ये हुआ है कि दुनिया भर की मीडिया में एक बार फिर पाकिस्तान ही पाकिस्तान का नाम चाया हुआ है पाकिस्तानियों को आपने अक्सर ये कहते हुए सुना होगा कि जी उनमें टैलेंट बहुत है बहुत टैलेंट है तो दोस्तों एक बार फिर से ये टैलेंट सब के सामने आ गया है पूरी दुनिया के सामने आ गया है और हम सब ये जानते हैं कि पाकिस्तानियों के इस टैलेंट के सामने दुनिया के एकका दुक्का मुल्क ही टिक पाते हैं तो चलिए आपको दिखाता हूँ कि पूरी दुनिया एक बार फिर क्यों पाकिस्तान पाकिस्तान कर रही है दे टाइमस ओफ इसराइल कि इस खबर को देखिये इसमें बताया गया है कि दो लोगों को ग्रीस के एथिंस में एक गिरफ़तार किया गया है जो इरान के आतंकी प्लॉट पर काम कर रहे थे इसराइली और जूज पर अटैक करने के लिए इसमें इसराइली सीक्रेट सर्विस मुसाद के बयान का हवाला देते हुए कहा गया है कि उन्होंने इस इंटरनेशनल टेरर नेटवर्क की जान शुनू कर दी है जिसमें ग्रीस की तरफ से कहा गया है कि आतंकी एथिन्स में मौझूद जूईश रस्त्रों पर हमला करने की फाइनल स्टेज में थे पूरी दुनिया के जो बड़े मीडिया हॉसेज हैं उन्होंने इस बड़ी घटना को कवर किया है देखे फॉक्स न्यूज लिखता है कि मौसाद ने ग्रीस में जूईश रस्त्रों पर बड़े हमले को नाकाम किया जिसमें बड़े पैमाने पर लोगों की जान जा सकती थी ग्रीस ने जूईश और इसराइली टारगेट पर हमले को नाकाम कर दिया है पाकिस्तान के बिरादर मुल्क, टर्की का सरकारी मीडिया, एनदूल एजनसी उसके हेडलाइन है कि ग्रीस ने दो लोगों को गरफतार किया है जो यहूदी टारगेट पर आतंकी हमला करने वाले थे ये दोनों आतंकी जो गरफतार हुए हैं वो पाकिस्तानी हैं और इनका संबंद एक पाकिस्तानी जिहादी ग्रुप से है जो ग्रीस की राजधानी एथेंस में ऑपरेट कर रहा था अब हरान होंगे कि जिन दोनों पाकिस्तानी आतंकीओं को ग्रीस पुलिस ने पकड़ा है उनमें से एक की उम्र 27 साल है और दूसरे की 29 साल इन्हें एरान से आतंकी जो था एक वो अटाक करने के लिए उसने रिकूरूट किया था और इनको एथेंस में सीरियल अटाक करने के लिए तयार किया गया था इन दोनों पाकिस्तानी आतंकीओं के गिरफतारी में इसराइली सिक्रेट सर्विस मुसाद का बहुत बड़ा हाथ है मुसाद को अपने नेटवर्क से खबर मिली कि कुछ आतंकी ग्रीस में मौझूद इसराइली टार्गेट्स और यहूदी लोगों पर हमला करने के अंतिम दोर में पहुँच चुके हैं सारी जानकारी जुटाने के बाद करीब दो महीने पहले मुसाद ने इसे ग्रीस की नेशनल इंटेरिजन्स सर्विसेज जिसे एवाईपी के रहम से जाना जाता है उससे साजा की ग्रीस की intelligence agency ने इसमें अपने anti-terrorism department को भी शामिल किया मुसाद ग्रीस की intelligence service और ग्रीस anti-terrorism department ने इन आतंकियों के खिलाफ joint operation शुरू किया और आखिरकार कड़ी महनत जबर्दस intelligence की मदद के बाद दोनों आतंक वादियों को हमला करने से ठीक पहले पकड़ दिया गया मुसाद की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि ग्रीस में संदिक्दों की जाँच शुरू होने के बाद मुसाद ने इसकी खुफिया जानकारी देनी शुरू की जिससे ना सिर्फ इस network के बुन्यादी धांचे का पता चला बलकि operation के तरीके और इसका संबंद इरान से है इसकी भी जानकारी मिली मुसाद की तरफ से साफ साफ कहा गया है कि ये दोनों पाकिस्तानी आतंकवादी जिनने ग्रीस में पकड़ा गया है वो एक बड़े इरानी network का हिस्सा थे जैसे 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 जांच आगे बढ़ी वैसे वैसे पता चलता गया कि इरानी आतंकवादीयों का ग्रूप इसमें शामिल है जिसने पाकिस्तानी जिहादी ग्रूप के साथ मिलकर इस हमले को अंजाम देने की प्लैनिंग की थी जांच मैं ये भी पता चला कि करिब चार महिने पहले इन दोनों पाकिस्तानी आथंकीों को टर्की के रास्ते ग्रीस में अववायध तरीके से खुसाए गया था ये दोनों पाकिस्तानी आथंकी अपने मकसद में काम्याब होने के बेहद करीब पहुँच चुके थे और इनका टार्गेट एक हमले का नहीं था बलकि सीरियल अटाक्स करने की थी इन दोनों पाकिस्तानी आतंक्युवादियों का सबसे पहला टार्गेट था सेंट्रल एथिंस में मौजूद एक जुईश रेस्टरॉं ये रेस्टरॉं सेंट्रल एथिंस के साईरी नाम की इलाके में हैं इन दोनों पाकिस्तानीों ने इस टार्गेट की रिके भी कर ली थी ये रेस्टरॉं एक सेनेगौग की तरह भी काम करता है यानि जुईश लोगों के लिए पूजा पाट करने वाली जग़ भी थी इन दोनों ने उस इमारत की पहचान कर ली थी इस पूरे इलाके का सर्वे भी कर लिया था अटैक की प्लैनिंग भी हो चुकी थी जो हैंडलर इन दोनों पाकिस्तानी आतंकवादियों को हैंडल कर रहा था उसने हमले के फाइनल इंस्ट्रक्शन भी दे दिये थे ग्रीस पुलिस की तरफ से दिये बयान में कहा गया है केन का मकसद ना सिर्फ निर्दोश लोगों की जान लेना था बलकि सारवजनिक संस्थानों को नुकसान पहुचा कर ग्रीस के भीतर सुरक्षा की भावना को कम करना था और अंतरराष्ट्य संबंधों को भी खतरे में डालना था जब की गए जानकारी और डिजिटल डेटा के अनालेसिस से इस बात की पुष्टी हुई है कि इस नेटवर्क के सदस्यों ने टार्गेट को पहले ही ताई कर लिया था जो की बेहत खास इमारत थी उन्होंने इस पूरे इलाके की रेकी कर ली थी और हमले की करके अटैक करना वो भी तब जब वहां करीब पचास से जादा लोग मौजूद हों यानि एक तरह से बहुत सारे निर्दोश लोगों की जान लेने के प्लानिंग थी ऐसा इसलिए था क्योंकि इन्हें एक ऐसा ओफर दिया गया था जिसमें मारे जाने वाले हर एक शक्स के पुलिस ने जो पूस्ताश की है उसके मताबिक इन दोनों पाकिस्तानियों ने बताया कि हर एक के मरने के बदले इन्हें 15,000 यूरोज मिलते अब जरा हिसाब लगाईए कि अगर ये 50 लोगों को मार देते तो करीब 7,500,000 यूरोज इने मिल जाते अगर मैं इसे पाकिस्तान ये पाकिस्तानी आसानी से निर्दोशों की जान लेने के लिए तैयार हो गए क्योंकि एराई जानते हैं कि पाकिस्तानी लोगों के दिमाग में बच्चपन से यहूदियों के खिलाफ जहर भरा जाता है उन्हें दुश्मन नमबर एक बताया जाता है देकेने झानी ये क्लास सवन, शाटते जमाद में बच्चे की क्या عigten落ती जादी सब सायराई क्या जाह्रा बारा साल के बच्चे को किया जिखा रहे हैं आप इनको यहूदियों के खिलाफ पर गामाप दे रहे हैं साथ साल के मच्चों को बता रहे हैं कि यहूद जो हैं वो किस कदर बुरे लोगा है उनका यही काम है हाना कि टोटली बिल्कुल गलत बात है इसराइल के सरकार की दरफ से ग्रीस को बार-बार थाइंक्यू बोला जा रहा है ट्विटर पर इसराइल के विदेश मंत्री एलिकोन ने भी ग्रीस की सरकार और वहां के सेक्रोटी एजनसी को धन्यवाद दिया है उन्होंने अपने tweet में कहा है कि मैं ग्रीस की सरकार और ग्रीस की intelligence और security services को धन्यवाद करना चाहूंगा जिन्होंने Jewish और Israeli टार्गर के खिलाफ इतने बड़े आतंकी attack को विफल कर दिया है। आतंकवाद हमारा एक साजह दुश्मन है और इसके खिलाफ लड़ाई हमारी सरवुच प्राथमिकता है। इसके साथ साथ इसराइल की तरफ से भी ये कहा गया है कि दोनों पाकिस्तानी आतंकीयों की भरती करने वाला इरानी ग्रुप है। इरान की तरफ से इस पूरे attack की planning रची गई थी। अपने अगले tweet में उन्होंने कहा है कि तेहरान में आयातुला की सरकार Middle East और पूरी दुनिया में आतंकवाद को एक स्पोर्ट करती है और सिर्फ एक दृण और सयुत तुरुख से ही हम इरानी शासन की आतंकवादी घटन को रोक पाएंगे अब आगे इसमें इसराइल की तरफ से क्या किया जाता है और इरान की तरफ से इस पूरी घटना पर किस तरह का reaction आता है ये तो देखने वाला होगा लेकिन इन सब के बीच पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का जो असली चेहरा है वो एक बार फिर पूरी से जगर नहीं दी गई है पर दा एक्सप्रस ट्रिब्यून ने इसे पब्लिश जरूर किया है लिखा है कि ग्रीस ने दो पाकिस्तानियों को गिरफतार किया है एंटी सेमेटिक अटैक की प्लैनिंग करने के आरोप में मतलब थोड़ा सा शब्दों से खेल गए हैं सीधे सी लिखते कि टर्रिस टाइक करने जा रहा है पाकिस्तानियों को पकड़ा है तो मैसेज क्लियर हो जाता लेकिन जाहिर है शब्दों से खेल कर सीधे सीधे कहने से बचा गया है इसके अलावा मैं आपको एक और जानकारे देता चलूँ कि ग्रीस में मौझूद पाकिस्तानियों के खिलाफ भी कारवाई बहुत जल्द शुरू होने जा रही है करीब पचास हजार पाकिस्तानियों के पहचान कर ली गई है जो अवैद तरीके से ग्रीस में रहे रहे हैं और बहुत जल्द आपको गिट आउट पाकिस्तानी जिन ग्रीस भी सुनाई देने वाला है दोस्तों उमीद है कि आपको डिफेंस डिटेक्टिव का आज का ये एपिसोड पसंद आया होगा अगर जवाब हाँ मैं है तो भाई से ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिए ज़्यादा ज़्यादा लाइक कीजिए क्योंकि शेयर करेंगे तभी पाकिस्तान के इस असली चेहरे को दुनिया भर के लोग देख सकेंगे और जो लोग पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं उनसे प्रातना है कि भाई आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे मेरे हर नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके जल्दी आप तक पहुंच सके तो जल्दी मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ नमस्कार जैहिंद जर मेरे ह सबस्ते ही मेरे नए जल्दी आप सके लाचन सक्थ रए है सकत्त है जल